जै गुरुजी संगाची अगर आप भी अपना ससंग शेयर करना चाहते हैं तो दिये गए वाट्सेप नमबर पे जो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा और कॉमेंट बॉक्स में भी आपको वाट्सेप नमबर मिल जाएगा उस पे आप audio recording करके या फिर audio plus video recording करके या फिर लिकित ससंग भी शेयर कर सकते हैं और उस ससंग को सारे गुरु परिवार के साथ शेयर किया जाएगा जै गुरुजी शुकराना गुरुजी जय गुरू जी, शुक्राना गुरू जी, मैं परना दिवारी जवलपुर मध्य प्रदेश से बोल रहे हूँ, गुरू जी की कृपपा से आज मुझे अपना सस्थन शेयर करने का मौकर मुला है, मेरी और गुरू जी की जर्नी लास्ट यर गडेश जी की समय से शुरू हुई गडेश जी के समय गुरू जी ने मुझे अपने आप से जोड़ा, मेरी घर में शियुजी रूप में गडेश जी आये, मेरा छोट अबिटब पसंद करके लाया, और फिर उसी समय से गुरू जी ने मुझे जोड़ना शुरू किया, मेरे यूटूब में और फेस्वुप मे बहुत ज़्यादा गुरुजी के मैसेजिस आते थे तो मुझे लगता था ऐसे तो होता ही रहता है ऐसे तो सब आजकल बहुत ज़्यादा एडिटिंग करके लोग अपना अपना देते रहते हैं अपना एड़ड़ाइस करते रहते हैं तो मैं माफ करें गुरू जी मुझे मैंने बहुत ज़्यादा एग्नोर किया लेकिन गुरू जी को मुझे जोड़ना ही था अपने आप से तो बस ऐसा हुआ कि बस गुरू जी की प्रजेंस मेरे घर में महसूस होने लगे मुझे हर छकल गुरू जी समझ में आने लगे दिखने लगे फिर पड़ेशी के देना आए तो गुरू जी तो grew जी तो इतना जाधा दिखने लगे कि रात में तीन बजे के बाद मुझे सोने ही नहीं देती थी गुरू जी पिर इतना डर लगता था मुझे में को कहें भी ऐसे दिखते थे गुरू जी की खड़े हैं गुरु जी इधर से आ रहा हैं गुरू जी मैं इतना डरती थी वाश रूम भी जाती थी तो बहुत डर डर के जाती थी चार बजे के बाद उठोंगी हमारे बाबाजी हम लोग जबलकुर मध्यप्रदेश बेदी नगर में रहते हैं तो हमने बोले हमारे बाबाजी उठ जाएंगे हम तब उठेंगे उसके पहले मैं बहुत डर्ती रहती थी कि कहें भी मैं अगर उठके जाएंगा जाओंगी तो गुरुजी खड़े बिलेंगे मुझे ऐसा ही होता रहा एक दिन तो बहुत ही जाधा चंपा हो गया कि मैं वाश्रूम गई वाश्रूम से लौटी तो मेरे बैडरूम में एक चेर डली हुए है उसमें गुरुजी बैठे हुए अब मैं इतना डर गई मेरे मुझे आवाज ही ने निकल रही मैं पसीना पसीना मैं बोल ही नहीं पा रही कुछ ना मैं अंदर जा पा रही ना मैं वाश्रूम में जा पा रही मैं खड़ी हूँ बस खड़ी हूँ सारे भगवान को याद कर रही हूँ और खड़ी हूँ अपने अपने रिच्वल्स होते हैं, अपन साही बावा को मानते हैं, माताजी को मानते हैं, सब, सब को बहुत ज़्यादा प्रात्ना कर रहे हूं कि मेरे साथ क्या हो रहा है, ऐसे बैठे हैं, और मैं डर रहे हूं, बहुत ज़र रही, तम से अधीरिय से आवाज आती है, डरी फिर मैं अपने बैड्रूमें अंदर आए फिर मैं जब शोई तो बस मिज़े गुरूजी कही सवरूफ दिख रहा नेंद में भी सब्सक्री में भी गुरूजी रहा फिर उसी समय से मेरी और गुरूजी के जाने चालू है फिर मैं यूटूब में follow करने लगी, फिर मुझे उसे समय में अपने health issue से भी जूज रही थी, मेरे को शुगर है कुछ time से, मेरे शुगर बढ़ती जा रही थी, तो मेरे को सारे ससंग शुगर से रिलेटेड आते थे कि उसकी शुगर ऐसे गुरुजी ने की और की उसकी शुगर ऐसे गुरुजी ने की और की इतनी उनको मिठाईयां खिलाई गुरुजी ने ऐसा हुआ तो मेरा भी इंसुलिन चालू हो गया था शुगर क्या तो मैं भी फिर गुरुजी से प्रात्ना करने लगी कि अगर आप सबको अच्छा कर सकते हैं तो आप मुझे भी अच्छा करिये मेरा ये इंशुलिन बंद करवा दीजे मेरी भी शुगर नॉर्मल कर दीजे ऐसा कुछ हुआ कि कुछ टाइम फिर मैं सोच रही थी मेरे बड़े बेटे का उसी समय जॉब का कनफर्मिशन का चल रहा था फिर मैं सारे सरस्वं सुनती थी तो उसमें लगता था गुरुजी का स्वरूब घर आएगा गुरुजी के लॉकेट बच्चे पहनेंगे तो उनके सब रास्ते खुल जाएंगे सब रास्ते ठीक हो जाएंगे तो फिर मैंने बड़े बेटे और छोटे बेटे दोनों के लिए छोटा बेटा खेलता है तो मैं सोची उसका भी कुछ बहुत अच्छा होने लगेगा गुरुजी का लॉकेट पहन लेगा तो बस मैं फिर सोचने लगी कि गुरुजी मुझे कौन लेके जाएगा बड़े मंदिर इतनी जल्दी हस्बिन भी नहीं मानेंगे मैं कैसे ये सब चीजें आपका स्वरूप आपके लॉकेट कहां से पाऊंगी मैं फिर मैं सूचती थी कि जबलपुर में कोई नहीं मानता क्या फिर अचानक रात में मुझे गुरुजी ने ड्रीम में दिखाया अपना स्वरूप और हमारे कॉलोनी में एक अंजली आउंटी रहती हैं उनको दिखाया मैं सुबह उठी फिर अंजली आउंटी के हाँ उनका मेरे पास नंबर भी नहीं था फिर मैं अंजली आउंटी के घर अपनी मेड को भेजा मैंने मेड से उनका नंबर मंगवाया फिर जब उसे मैंने बात करी तो वो खहती आप कैसे जानते हैं आप दो बाबाजी कू मानते हैं मैंने का हाँ तो दूले आप कैसे जान निया तो मैं तो नहीं जानते हैं पर घृरु जी मुझे जानते हैं और गुरुजी ने मुझे जोड़ा, गुरुजी ने फिर अंजली अंटी से मैंने कहा, मिरा बीटा बाहर जाने वाला है तो उसको लॉकेट चाहिए, और मुझे भी स्वरूप दीजेगा, ऐसा हुआ कि नौरातरी, हम लोग माता जी के स्थापना करते हैं, कलशिर स्थापना कि अपने बच्चों को लॉकेट पहनाया, फिर बस ऐसी डे बाई डे गुरुजी जोड़ते चले गए, फिर मैंने उनसे कहा, कि मुझे ससंग में भी ले चलिएगा, आंटी से, अंजली आंटी से, फिर आंटी बोली नहीं, अभी तो नौरातरी, तो मैंने बोला, नौरातर में नहीं जाएंगे, क्योंकि वो लंगर प्रशाद वहां खाना होता है, हम नौरातरों के बाद जाएंगे, उस समय में मेरा हेल्थ शू तो था ही, फिर मैं गुरुजी को ये सोस्ती थी, कि गुरुजी आप सबको अच्छा करते हैं, तो मुझे भी अच्छा करिएगा, फ बस मेरे आँसू बहे जा रहे थे, पताने गुरुजी कैसे कनेक्ट कर रहे थे, बस मेरे आँसू बहे जा रहे थे, मैं कुछ बोल लेने पा रहे थी, वहां सब लोगों को अंजली आँटी ने बोला, इनका सस्संग बहुत बढ़ा है, इनसे सस्संग सुनी है, पर मैं बता निए पा रहे थी इतनी ज्यादा मेरे बस आप सु बह रहे थे जो जाने गृरुजी जाना ऐसे कहके मैं चुप चाप पैट के पिर ऐसे गृजी जोडते चले गए फिर डॉक्ट्टर के हां गई नौरात्रों के बाद ज़ब हो गई तो डॉक्टर से मैंने रिक्वेस्ट किर प्राथ ना शुरू सुन ली, इंसलिन मेरा बंध हो गया, उसे समय मेरे बच्चे का, बड़े वाले बेटे का एपॉइंटमेंट आ गया, उसकी जाब को कॉनफर्मिशन हो गया, से गुरुजी सारी खुशियां देने लगे, अभी बस ससंग में जाती हूं, गुरुजी की सेवा करती हूं, जो जो कराते हैं, सब गुरुजी कराते हैं, मैं नहीं जानती कि टेलीपथी क्या होती है, मैं बिल्कुल नहीं जानती, कुछ भी, लेकिन लगतार गुरुजी, मेरे हर कॉशन का आंसर जरूर देते हूं, मैं जिस भी उलजन में होती हूँ, जिस भी परिशानी में होती हूँ, तो गुरुजी से बात करती हूँ, किसी न किसी रूप में उसका अंसर मुझे मिल जाता है, जिस भी चीज की इक्षा करती हूँ कि गुरुजी ऐसे परिशान हूँ, ये चाहिए, वो चाहिए मार्केट शांगे बुरुजी